आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में दिया गया है कि ये हमारा एक स्मॉल मास एम का स्फीयर है, जो कि एक कॉर्ड द्वारा अटैच है। अब ये वर्टिकल हमारे प्लेन में रोटेट कर रहा है अबाउट पॉइंट ओ। अब कह रहा है कि अगर इस स्फीयर का एवरेज स्पीड जो है वो इंक्रीज किया जाए तो इस कॉर्ड की ब्रेक करने की मतलब जो चांसेस हैं वो मोस्ट लाइकली किस ओरिएंटेशन में होंगे, मतलब किस ओरिएंटेशन में हमारा कॉर्ड ब्रेक होने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। तो अब अगर हम देखें तो अगर ग्राउंड के रिस्पेक्ट में देखें तो इस पर हमारे कौन कौन से फोर्सेस वर्क कर रहे होंगे, एक हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स और एक जो इस हमारा कॉर्ड में जो टेंशन लग रहा होगा टी। तो अगर हम टेंशन टी मान लें, इस पर जो भी फोर्स हमारा वर्क कर रहा होगा, तो उसकी वजह से अगर हम देखें तो ये जो वेलोसिटी की डायरेक्शन है हर पॉइंट पे इस डायरेक्शन में कुछ होगी, तो इसके द्वारा जो वर्क डन होगा वो तो जीरो हो जाएगा हमारा मास एम के स्फीयर पे, लेकिन हमारा जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसकी वजह से इस पर कुछ वर्क होगा। लेकिन हम जानते हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है हमारा ये कंजर्वेटिव नेचर का होता है, तो टोटल एनर्जी तो कंजर्व रहेगी इस पार्टिकल की किसी भी पॉइंट पे अगर हम देख लें। तो अब अगर हम देखें तो ऊपर जाने पे हमारी पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, बढ़ती है, और नीचे आने पे घटती है। तो अगर नीचे अगर हम ले जाएंगे तो पोटेंशियल एनर्जी हमारी डिक्रीज होगी, तो यानी काइनेटिक एनर्जी को हमारे इंक्रीज होना पड़ेगा ताकि हमारा टोटल एनर्जी जो है वो कांस्टेंट रहे। हम जानते हैं टोटल एनर्जी हमारा is equal to होता है काइनेटिक प्लस पोटेंशियल। तो वो पोटेंशियल एनर्जी अगर हमारी डिक्रीज कर रही है तो काइनेटिक को इंक्रीज करना पड़ेगा अगर टोटल एनर्जी में कांस्टेंट रखना है तो। अब नीचे आने पे हमारा पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करता है तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करती है, यानी जितना ज़्यादा हम नीचे आएंगे उतनी ज़्यादा हमारी वेलोसिटी बढ़ेगी। अब अगर हम एक चीज़ देखें तो टेंशन अगर हमको निकालना है इस रस्सी में तो टेंशन टी हमारा कैसे हम निकाल सकते हैं। अब किसी भी पॉइंट पे अगर हम देखें तो इस बॉडी का एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा और टेंशन हमारा इधर लग रहा है, तो इसके रिस्पेक्ट में अगर हम चले गए तो ये फोर्स जो होगा हमारा ये बैलेंस्ड होना चाहिए। तो यानी इस पर हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हमको इसको देना पड़ेगा, वो हो जाएगा M V square by R के, और जो इधर हमारा टेंशन रहेगा वो टी है और इस डायरेक्शन में हमारा हो जाएगा एम जी।
अब ये एंगल हमारा अगर थीटा मान लें तो ये एंगल भी सिमिलरली हमारा थीटा ही हो जाएगा, और सिमिलरली अगर ये एंगल लें तो ये भी हमारा थीटा हो जाएगा। तो यहाँ से हमको क्या मिल रहा है कि एम जी का एक पार्ट इधर आएगा और एक परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जाएगा। तो यहाँ से लिख सकते हैं T minus M G sine theta is equal to हो जाएगा हमारा M V square by R के बराबर। सॉरी, यहाँ टी प्लस हो जाएगा क्योंकि ये एम जी हमारा सपोर्ट में है। तो टी इज इक्वल टू हो जाएगा हमारा M V square by R minus M G sine theta. अब यानी इसकी वैल्यू को हमको मिनिमाइज करना है और इसकी वैल्यू को मैक्सिमाइज करना है ताकि हमारा टेंशन जो वो मैक्सिमाइज हो जाए, वहीं पे हमारा मोस्ट लाइकली होगा ब्रेकिंग का चांस। तो अब अगर हम देखें तो इसकी वैल्यू को हम मिनिमाइज करना चाहते हैं तो साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम जो हो सकती है वो माइनस वन हो सकती है, और इसकी वैल्यू को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं तो हमको ये बॉटम पॉइंट लेना पड़ेगा क्योंकि यहीं सबसे ज़्यादा हाइट डिफरेंस आ रहा है, तो सबसे ज़्यादा पोटेंशियल लॉस यहाँ ही होगा, यानी काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीज उतना ही ज़्यादा होगा। तो इस पॉइंट पे अगर अब हम देखें तो जो हमारा काइनेटिक एनर्जी होगी वो सबसे ज़्यादा होगी, यानी वेलोसिटी हमारा ज़्यादा होगा, यानी ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी हमारा सबसे ज़्यादा होगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी हमारा ज़्यादा होगा, और ये जो हमारा एम जी साइन थीटा है ये ये भी हमारा सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि साइन थीटा की वैल्यू यहाँ हमारी कितनी हो जाएगी, इधर से हम ले रहे हैं तो 180 डिग्री, 180 डिग्री पे माइनस वन होती है, यानी दोनों प्लस में आ जाएंगे। और अगर हमको इन सब तरीक़ों से नहीं देखना है तो हम डायरेक्ट देख सकते हैं कि हमारे दो फोर्सेस को बैलेंस करेगा, जिस जिस केस में हमारा टेंशन के अपोजिट दोनों फोर्स लगने लगेंगे वहीं पे हमारा टेंशन सबसे मैक्सिमम होगा। तो यही एक ऐसा पॉइंट है ही जहाँ पे हमारा एम जी और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो रहेगा उस पर दोनों एक ही डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो टेंशन सबसे ज़्यादा होने के चांसेस यहीं पे हैं, और किसी भी ओरिएंटेशन में देखेंगे तो हमको नहीं मिलेगा। और ये हो गया, अगर हम इसको शो करना चाहते हैं तो उस तरीके से शो कर सकते हैं कि इस ओरिएंटेशन में हमारा सबसे ज़्यादा होगा। तो हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। बी पॉइंट पे सबसे ज़्यादा टेंशन होगा, उसी पे मोस्ट लाइकली चांस है ब्रेक करने के। So that's our answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।